नमस्कार दोस्तों, मैं अनुज आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। ssc gd constable 2022-23 के एग्जाम को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन है। बच्चों का एक सबसे बड़ा सवाल यही आ रहा है कि क्या जो एग्जाम की डेट है वो एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, क्योंकि एसएससी ने अपने कैलेंडर के अंदर बताया था कि आपका जो एग्जाम है वो 10 आपके जनवरी से स्टार्ट होकर फरवरी मिड तक आपका जो एग्जाम है वो चलने वाला है। लेकिन बहुत सारे बच्चों को अब भी ये बात हजम नहीं हो रही है, क्योंकि उनको लग रहा है कि हमारा जो एग्जाम, जो admit card का स्टेटस है या हमारे फॉर्म स्टेटस है वो अभी तक आउट नहीं हुआ है, तो ऐसे में एग्जाम जो है वो शायद आगे सरक सकता है। तो यहां पर मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप भी ये सोचते हैं कि आपका एग्जाम जो है वो आगे सरक जाएगा या एग्जाम की डेट आपके आगे बढ़ जाएगी, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि जो एसएससी है वो बिल्कुल ही एक तरह से क्रांतिकारी मोड के अंदर यहां पर है। आप देखेंगे फॉर्म स्टेटस को अगर आउट करना है, अगर वो आपका फॉर्म स्टेटस कल या परसों में आउट कर देती है, तो आपको अगर 3 से 4 दिन के अंदर भी अगर आप अपना फॉर्म स्टेटस को चेक कर लेते हैं सारे कि आपका फॉर्म स्टेटस क्या है, और या फिर फॉर्म स्टेटस के दूसरे दिन ही वो आपके admit card के स्टेटस को भी आउट कर देती है, तो भी आप मानकर चलो 10 तारीख से भी अगर आपका एग्जाम कंडक्ट होता है तो भी आपके पास 15 दिन का समय यहां पर बच जाता है, अगर वो आपके कल या परसों के अंदर भी आपके फॉर्म स्टेटस और admit card status साथ-साथ यहां पर आउट कर देती है। तो सो ऐसे में आपके पास एक जो टाइम है, जो आप ये सोच रहे हो कि एग्जाम एक्सटेंड होगा और उसके बाद अचानक से admit card आ जाते हैं, तो टाइम आपके पास बिल्कुल भी नहीं बचेगा। सो एसएससी के सारी चीजें देखते हुए, एसएससी के पुराने जो रिकॉर्ड्स जो भी हाल फिलहाल में जो ये स्थापित कर रही है कि आज एग्जाम हो रहा है, 3 दिन बाद, दो आज खत्म हुआ है, 2 दिन बाद की निकाल रही है, उसके कुछ टाइम बाद रिजल्ट निकाल रही है, तो आपको ये भ्रम नहीं पालना चाहिए कि आपका जो एग्जाम है वो कहीं लास्ट में आगे सरक सकता है या बढ़ सकता है, क्योंकि एक-एक दिन जो आप कोशिश से पीछे हटते जाएंगे इसी सोच में कि भाई एग्जाम शायद लेट होगा, लेट होगा, लेट होगा, और एसएससी आपका एग्जाम कंडक्ट भी करवा देगी, तो वहां पर आपको बड़ा भारी झटका लगेगा और आप सिलेक्शन से दूर हो जाएंगे। तो ऐसे में इस भ्रम को आप हटा दीजिए। हो सकता है 24-25 तक आपके फॉर्म स्टेटस और admit card का स्टेटस एक साथ आउट हो जाए और 10 तारीख से ही आपके एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाए जाएं, क्योंकि अभी इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट नहीं है कि आपका जो एग्जाम है वो पोस्टपोन या आगे एक्सटेंड किया जाएगा। तो अपनी तैयारी करते रहिए और कोई भी भ्रम अपने मन में मन मत पालिए जब तक कि आपको कोई ऑफिशियल उसकी ऑथेंटिसिटी ना हो उस न्यूज की, ठीक है। सो तैयारी करते रहिए, सिलेक्शन के नज़दीक जाना है आपको, सो दिन रात आप मेहनत करिए क्योंकि टाइम बहुत कम आपके पास बच गया है, ठीक है। सो फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।